नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल हेलो Teacher में। और जैसे कि डिमांड थी आप लोगों की, उस डिमांड के हिसाब से मैंने लाया है LAFA 2016 का जो पेपर है आपका labour accounting and factory accounting का 2016 का पेपर सेट ए। तो चलो स्टार्ट करते हैं, labour accounting and factory accounting का पेपर सेट ए सॉल्व करेंगे, ठीक है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख ही पा रहे होंगे, labour accounting and factory accounting का जो पेपर सेट है और जो 2016 का है क्वेश्चन पेपर सीरीज है, अपन आज सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन दिया है, जो कर्मचारी फैक्ट्री के परिसर में काम नहीं करता है पर घर से ही काम करता है उसे कहा जाता है। मतलब जो कर्मचारी फैक्ट्री के अंदर नहीं आता लेकिन घर से काम कर लेता है उसको कौन सा कर्मचारी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है बाहरी कर्मचारी, बी में दिया है कॉन्ट्रैक्ट, सी में दिया अस्थायी, डी में दिया है सामयिक। क्वेश्चन इंग्लिश में भी पढ़ लेता हूँ। A worker who does not work in the factory premises but work at his home is called as. Option number is the out worker, B is the contract worker, C is the temporary worker और D is the casual worker. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बाहरी कर्मचारी, ठीक है, जिसे अपन आउट वर्कर कहेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, विभाग बंदा खर्चा को साधारणतः लेवी करता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है लेखा, बी में दिया योजना, सी में दिया ईडीपी, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। The section normally levies the overhead charges. Option number is the accounts, B is the planning, C is the EDP और D is the none of these. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, आप क्वेश्चन नंबर दो का ऑप्शन नंबर ए लेखा मतलब अकाउंट विभाग, ठीक है, अकाउंट डिपार्टमेंट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, कर्मचारी कल्याण लागत के आधार पर बांटा जाता है। ए में दिया कर्मचारियों की संख्या, बी में दिया श्रम घंटे, सी में दिया मशीन चलाने की अवधि, डी में दिया मुख्य लागत। Employee welfare expenses are allocated on the basis of option number is the number of employees, option number B labour hours, C में दिया मशीन हॉर्स, डी में दिया प्राइम कॉस्ट। तो इसका क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा option number A number of employees मतलब कर्मचारियों की संख्या, ठीक है, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, फैक्ट्री के उत्पादन खाते में अप्रयुक्त अतिरिक्त क्षमता के विवरण पर अलग किए गए राशि को के रूप में दर्शाया जाता है।
ऑप्शन नंबर ए में दिया है वियोजन, बी में दिया संकलन, सी में दिया ऋण परिशोधन, ऑप्शन नंबर डी में दिया निरस्तीकरण। तो जो बड़ा क्वेश्चन है वो आप इंग्लिश में, जिनको हिंदी में थोड़ा प्रॉब्लम जाता है वो इंग्लिश में नीचे रीड कर सकते हैं, क्योंकि दोनों क्वेश्चन जो बड़े बड़े रहेंगे वो मैं पढ़ूंगा तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा और टाइम भी थोड़ा वेस्ट हो जाएगा। तो इसके मैं ऑप्शन पढ़ देता हूँ। Option number A is the deduction, B is the addition, C is the amortisation और डी is the notification. तो इसका जो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वियोजन, जिसका अपन डिडक्शन कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वियोजन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, परिवर्ती लागत के लेवी के लिए दर की गणना तौर पर होती है। ऑप्शन नंबर ए में दिया मासिक, बी में दिया त्रैमासिक, ऑप्शन नंबर सी है अर्धवार्षिक और डी दिया है वार्षिक। The rates for levy of variable charges are calculated. Option number is the monthly, B is the quarterly, C is the biannually और डी है एनुअली। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मंथली, ठीक है, मंथली। और आईएमपी क्वेश्चन है, टिक कर लीजिए, जो मैं बोलता हूँ कि आईएमपी है तो क्वेश्चन पूछने ही पूछने। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पर्यवेक्षी एवं प्रशासकीय कर्मचारियों को प्रदान किए जा किए जाने वाले वेतन को व्यय के अंतर्गत रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है और इसका ऑप्शन नंबर दिया है, ऑप्शन नंबर ए में प्रत्यक्ष, बी में दिया बंदा, सी में दिया कल्याणकारी, डी में दिया पूरक। Salary paid to supervisory and administrative personnel are put into expenses. Option number is the direct, B is the overhead, C is the welfare and D is the supplementary. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा option number B overhead charge, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी ओवरहेड। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, निष्क्रिय समय के लिए ऑप्शन नंबर ए नियोजकर्ता द्वारा वेतन दिया जाता है, बी में दिया है कर्मचारी द्वारा समय का अपव्यय किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी है नियोगकर्ता द्वारा वेतन नहीं दिया जाता है, ऑप्शन नंबर डी ये सभी। Idle time is option number is the paid by the employer, B is the time wasted by the workers, C not paid by the employer और D is all of these. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा option number A paid of the employer, मतलब नियोगकर्ता द्वारा वेतन दिया जाता है, ठीक है, option number is the right answer. इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ है, किसी भी इमारत को वर्ष के निर्धारित जीवन काल होने की आशा रखी जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है। Any building is normally considered to have an asset life of years. Option number is thirty, B forty five, C में दिया सिक्सटी, डी में दिया हंड्रेड। और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, most I M P question है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है, इनमें से किस में अवमूल्यन मूल्य कभी नहीं हो सकता है? ऑप्शन नंबर ए में दिया संयंत्र, बी में दिया इमारत, सी में दिया भूमि और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। Which of the following will never have a depreciated value? Option number A में दिया plant, B is the building, C में दिया land, D of none of these. तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लैंड, जिसे अपन भूमि कहते हैं, ठीक है, भूमि, आईएमपी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है, आर आर कोष का अर्थ क्या होता है? आर आर कोष किसे कहते हैं अपने को बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है रिज-, रिजनरेशन रिजर्व कोष, बी में दिया रिजनरेशन रिप्लेसमेंट कोष, सी में दिया रिजर्व रीजनल कोष और डी में दिया renewal reserve कोष। R R fund stand for regeneration reserve fund, B is the regeneration replacement fund, C is the reserve renewal fund, D is the renewal reserve fund. तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो राइट आंसर हो जाएगा option number D renewal reserve fund, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अनुसंधान लागत को के रूप में व्यवहार किया जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए में दिया उत्पादन ओवरहेड, बी में दिया अवधि लागत, सी में दिया परिवर्तनीय लागत, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो research cost should be treated as production overhead, option number B is the period cost, C is the variable cost और ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ these. तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A production overhead, उत्पादन ओवरहेड जिसे अपन बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह है, इमारत एवं अन्य वस्तुओं के लिए वास्तविक क्रय मूल्य प्रथम वर्ष का अवमूल्यन व्यय रजिस्टर में दिखाया जाएगा। Option number A is the block, B is the slab, C is the wedge and D is the chunk. Original purchase value first year depreciation charge will be show in register for buildings and other items. Option number A is the block, B is the slab, C is the wedge and D is the chunk. तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ब्लॉक, ठीक है। ये भी आईएमपी क्वेश्चन है और मेरे ख्याल से मोस्ट आईएमपी है, तो इसे भी आप मार्क करके रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह है, फैक्ट्री के द्वारा पूंजीगत परिसंपत्तियों की प्रत्येक वस्तु को एक रजिस्टर संख्या दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया विशिष्ट, बी में दिया समान, सी में दिया समूह और डी में दिया थोक। Unique, sorry, each item of capital asset is allotted a register number by the factory. Option number is the unique, B is the similar, C is the group and D is the bulk. तो थर्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यूनिक, मतलब विशिष्ट, ठीक है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, फैक्ट्री में पूंजीगत संपत्ति का हिसाब लेखा कार्यालय द्वारा रजिस्टर में रखा जाता है। Option number A is the block, B में दिया स्लैब, सी में दिया वेज और डी में दिया chunk. The accounts of capital asset in the factory are maintain in register by account office. Option number is the block, B is the slab, C is the wedge and D is the chunk. तो चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ब्लॉक, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निष्क्रिय समय के कारण हो सकता है। निष्क्रिय समय कौन से कारण से हो सकता है, नीचे ऑप्शन में से बताना है। ए में दिया बिजली का न होना, बी में दिया मशीन में खराबी, सी में दिया काम के लिए इंतजार करना, डी में दिया ए और बी दोनों। Idle time में be cause by cause due to power failure, B में दिया machine breakdown, C is the waiting for work, D is the both A and B. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी, मतलब ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मतलब बिजली का न होना और मशीन में खराबी होना, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक वैध पूंजीगत संपत्ति है? ऑप्शन नंबर ए में दिया भूमि, बी में दिया इमारतें, सी में दिया संयंत्र मशीन और डी में दिया ये सभी। तो क्वेश्चन नंबर सोलह इंग्लिश में पढ़ लेता है, which of the following is the valid capital asset? Option number is the land, B is the building, C is the plant and machinery, D is the all of these. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑल ऑफ दीज, मतलब ये सभी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, क्षुद्र सामाजिक कार्यों के संदर्भ में योजना विभाग एक निकाल सकता है। क्या निकाल सकता है? ए में दिया A W O T, B में दिया A W O D, C में दिया ए डब्ल्यू ओ डी और डी में दिया A W O T. In regard the petty casual work the planning department can release. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B A W O D, मतलब सप्लीमेंट्री वर्क ऑर्डर ड्राफ्ट, ठीक है। I am P question है, बहुत बार पूछा पूछा जा चुका है। ए डब्ल्यू ओ डी का मीनिंग भी पूछते हैं, तो ए डब्ल्यू ओ डी का मीनिंग होता है सप्लीमेंट्री वर्क ऑर्डर ड्राफ्ट, ठीक है, सप्लीमेंट्री वर्क ऑर्डर ड्राफ्ट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह है, स्टोर विभाग से दुकानों में वस्तुओं को के विरुद्ध ही दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया आपूर्ति पत्र, बी में दिया मांग पत्र, सी में दिया संसाधित पत्र, डी में दिया मांग अधिग्रहण। Material are issue by the store department to shops only against. Option number is the supply notes, B is the demand notes, C is the process notes और D is the demand requisition. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B demand note, ठीक है, आईएमपी है।
मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 है, श्रम घंटे की दर समीकरण के द्वारा गणना की जाती है। ऑप्शन नंबर ए में दिया श्रम ओवरहेड ऑब्लिक श्रम घंटे, बी में दिया ओवरहेड ऑब्लिक श्रम घंटे, सी में दिया प्रत्यक्ष वस्तु ऑब्लिक प्रत्यक्ष श्रम घंटे और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। Labour hours rate is calculate by the equation. Option number is the labour overhead oblique labour hours. Option number is B is the overhead oblique labour hours. Option number C is the direct material oblique direct labour hours और D D is none of this. तो 19 का जो राइट आंसर हो जाएगा option number B overhead oblique श्रम घंटे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 है, प्राप्ति वाउचर नंबर का दिया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जितने भी एम आई स्लिप पे बनने वाले क्वेश्चन है ना, बहुत most important, most I M P है, ठीक है। तो प्राप्ति वाउचर नंबर का दिया जाता है बिन कार्ड, ऑप्शन नंबर ए में दिया बिन कार्ड, बी में दिया है, बी में दिया मूल्य निर्धारण स्टोर लेजर, सी में दिया एम आई स्लिप, डी में दिया लेजर फोलियो। तो receipt voucher number is allotted to option number is the bin card, B is the price store ledger, C is the M I slip and D is the ledger folio. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एम आई स्लिप, ठीक है, option number C. Most I M P chapter है, जितने भी एम आई स्लिप पे बनने वाले क्वेश्चन है मोस्ट आई एम पी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 है, स्टोर के लिए प्राप्त एक निरीक्षण प्रमाण पत्र साथ में प्राप्ति वाउचर के उद्देश्य की पूर्ति करता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया बिन कार्ड, बी में दिया मूल्य निर्धारित store ledger, option number C में दिया एम आई स्लिप और ऑप्शन नंबर डी में दिया लेजर फोलियो। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 21 का हो जाएगा option number C M I slip, ठीक है। क्वेश्चन बड़ा है, जिनको हिंदी में प्रॉब्लम है वो नीचे स्क्रीन पे इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। जो जो क्वेश्चन बड़े हैं मैं पढ़ूंगा नहीं, टाइम ज़्यादा जाएगा, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, फिर आप लोग ही बोलेंगे कि वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया, ठीक है। तो जिनको भी हिंदी में प्रॉब्लम जाता है समझने में, नीचे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C M I slip. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 है, स्टोर के पर साधारणतः एक प्राप्ति प्रमाण पत्र बनाया जाता है। ए में दिया है बिन कार्ड, ऑप्शन नंबर बी में दिया है मूल्य निर्धारण store ledger, option number C है ई एम आई स्लिप और ऑप्शन नंबर डी है ledger folio. Normally certificate of the receipt of the store is made on the option number A is the bin card, B is the price store ledger, C is the M I slip and D is the ledger folio. तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा option number C M I slip, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 है, थकान को दूर करने के लिए बिताया गया समय है। तो ये ऑप्शन नंबर ए में दिया सामान्य निष्क्रिय समय, बी में दिया असामान्य निष्क्रिय समय, सी में दिया ओवर टाइम, डी में दिया इनमें से कोई नहीं। Time spend to overcome fatigue is Option number is the normal idle time, B is the abnormal idle time, C is the over time and D is the none of the above. तो थकान को दूर करने के लिए जो बिताया गया समय है वो कौन सा समय है? तो सामान्य निष्क्रिय समय है। किसी वर्कर अगर अपनी थकान दूर करने के लिए थोड़ा बहुत समय बिता लेता है तो उसको अपन क्या बोलेंगे? सामान्य निष्क्रिय समय बोलेंगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सामान्य निष्क्रिय समय, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, निम्नलिखित को ओवरहेड लागत या ऑन कास्ट कहा जाता है। जो नीचे ऑप्शन दिया उसमें से किसको ओवरहेड या लागत ऑन कास्ट कहा जाता है? The following is the following is also known as overhead cost और on cost. Option number A में दिया प्रत्यक्ष श्रम की लागत, बी में दिया अप्रत्यक्ष श्रम की लागत, सी में दिया प्रत्यक्ष व्यय, डी में दिया अप्रत्यक्ष व्यय। Option number A is the cost of direct labour labour, B is the cost of indirect labour, C is the direct expenses and D is the indirect expenses. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रत्यक्ष श्रम की लागत, सॉरी अप्रत्यक्ष श्रम की लागत। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अप्रत्यक्ष श्रम की लागत, कॉस्ट ऑफ इनडायरेक्ट लेबर, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी फाइव तक एक निर्देश दिया गया है, पढ़ना है। प्रत्येक प्रश्न का एक वैध वर्क ऑर्डर संख्या है, इस संख्या के आधार पर दिए गए विकल्प से कार्य विवरण को चिन्हित करना है। मतलब पच्चीस से लेकर चौंतीस तक अपने को वर्क ऑर्डर दिए होंगे, वर्क ऑर्डर किस लिए शो होते, मतलब किस लिए यूज होते अपने को बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, वर्क ऑर्डर दिया है zero one three time zero double four oblique double zero, ये वर्क ऑर्डर किस लिए यूज होता है अपने को बताना है। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव इस वीडियो का मैं आखिरी क्वेश्चन ले रहा हूँ। इसके बाद आने वाला वीडियो जो रहेगा वो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का और रहेगा, मतलब फिफ्टी क्वेश्चन अगर टाइम मिला मेरे को या वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हुआ तो अपन अगले वीडियो में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन लेके ये पेपर को क्लोज कर देंगे। अगर वीडियो ज़्यादा लंबा होता है तो फिर अगले वीडियो में ट्वेंटी फाइव ही क्वेश्चन लेंगे, उसके अगले वीडियो में पचास पचास क्वेश्चन और कवर कर लेंगे, ठीक है। तो दो पार्ट में अगर कवर होता है वे पेपर तो दो पार्ट में कवर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबा होगा तो फिर उसको तीन पार्ट में कवर कर लेंगे, अगले पार्ट में पच्चीस क्वेश्चन लेंगे और उसके अगले पार्ट में पचास क्वेश्चन लेंगे। तो वर्क ऑर्डर नंबर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है zero one three time zero double four oblique double zero. ये वर्क ऑर्डर किस लिए यूज होता है? ऑप्शन नंबर ए में दिया आज को रात की ड्यूटी भत्ता प्रदान, बी में दिया ईंधन, सी में दिया प्राथमिक व्यय, डी में दिया तीस stock firm. Option number A is the payment of night duty allowance twice, B is the fuel, C is the preliminary expenses और D is the stationery stock firms. तो इसका जो ट्वेंटी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्राथमिक व्यय, ठीक है।
और प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस और जो भी वर्क ऑर्डर के जो मोस्ट आईएमपी रहने वाला है ये वर्क ऑर्डर, ये मतलब वर्क ऑर्डर का जो भी चैप्टर है मोस्ट आईएमपी रहने वाला है। इसमें कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो वर्क ऑर्डर जितने भी आप अच्छे से याद कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो ट्वेंटी सिक्स से लेके फिफ्टी तक के जो क्वेश्चन है, पचास क्वेश्चन, वो अपन अगले वीडियो में लेंगे। अगर वीडियो लंबा नहीं हुआ ज़्यादा और लंबा हो भी गया, अगर टाइम रहा तो फिर अपन पूरा पेपर जो है वो देख अगले वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे, नहीं तो फिर इसको तीन पार्ट में ख़त्म करेंगे। अगले वीडियो में पच्चीस लेंगे, उसके बाद वाले वीडियो में पचास क्वेश्चन ले लेंगे। और ये पेपर होने के बाद लाफा के और पेपर बचे, एस पी एम एम के पेपर बचे और क्या बोलते हैं उसको, एफ एस पी के पेपर बचे, ओ पी ए के पेपर बचे। और ये पेपर होने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट जो लेना है अपने को लेना है सेवन यूनिट जो अपने बचने हैं अभी, वो सेवन यूनिट पे अपने को चैप्टर लेना है, उनके सी ओ कौन है वो सब अपने को अगले वीडियो में देखना है पेपर होने के बाद, ठीक है। पहले पेपर कंप्लीट कर लेंगे। फिर भी अगर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल हेलो टीचर को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और बेल आइकन को क्लिक नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। और जिनको भी ज़रूरत है, जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं, उनके तक हमारा वीडियो पहुंचाने की कोशिश कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।